नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा जड़ी बूटी का पौधा लेकर आया हूँ जिसके फ़ायदे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, यह जड़ी बूटी इस दुनिया में एक अनोखा जड़ी बूटी है, लेकिन लोग इसे जानते नहीं, पहचानते नहीं, इसलिए इसका उपयोग नहीं कर पाते हैं। लेकिन जब मैं आपको इस जड़ी बूटी के फ़ायदों के बारे में बताऊंगा तो आप इससे जड़ी बूटी नहीं बल्कि एक अमृत समझेंगे। हाँ दोस्तों, हकीकत में यह एक अमृत ही है, लेकिन आप इस अमृत से अनजान हैं। दोस्तों, यह जड़ी बूटी शरीर में होने वाले हजारों बीमारियों को जड़ से नष्ट करने का काम करता है। लेकिन इस जड़ी बूटी को किस तरह से किस रोग में उपयोग करना है, इस बात की जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, फ़ायदा जानने से पहले आप इस जड़ी बूटी को देखकर पहचान लीजिए कि यह जड़ी बूटी दिखने में कैसा होता है। तो देखिए दोस्तों, जब यह जड़ी बूटी का फली कच्चा होता है तो कुछ इस तरह से हरा हरा और हल्के लाल लकीर होते हैं। देख लीजिए, ध्यान से पहचान लीजिए, हल्के लाल लकीर होते हैं और इसके डंठल भी कुछ इस तरह से लाल लाल ही होते हैं। और दोस्तों, जब यह जड़ी बूटी सूख जाता है तो इसके फली कुछ इस तरह से हो जाते हैं, काले काले, और उसके अंदर से निकलते हैं इस तरह से बारीक बारीक से बीज। ये देखिए, देख लीजिए, पहचान लीजिए, ध्यान से देख लीजिए। मैं इसके फ़ायदे के बारे में ऐसे ऐसे बात आपको बताऊंगा कि जो आप सपनों में भी नहीं सोचे होंगे। दोस्तों, उस फली के दोस्तों उस जड़ी बूटी के फलियों को रगड़ने के बाद इसके अंदर से बीज निकला है। जो बीज निकला है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, वो बीज निकला है। इस बीज के फ़ायदों के बारे में आपको बताऊंगा कि यह बीज नहीं, संजीवनी बूटी है। जिस संजीवनी बूटी को कोई खोज नहीं पाया है, उसका तासीर, उसका असर इस जड़ी बूटी के अंदर है। लेकिन पता है दोस्तों, लोग जानते नहीं, पहचानते नहीं हैं, इसलिए उपयोग नहीं कर पाते हैं। तो ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, इस काले काले बीज को। अभी मैं आपको इसी फायदे के बारे में बताऊंगा, आप वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों, जड़ी बूटी का फायदा जानने से पहले इसके पौधे को ध्यान से देखकर पहचान लीजिए। ये देखिए, ये पत्ता है, ये देखिए पत्ता है। दोस्तों, यह पौधा करीबन तीन फुट से लेकर पाँच फुट तक, छः फुट तक बड़ा से बड़ा होता है। देखिए, जिस पौधे के पास मैं खड़ा हूँ वह पौधा मुझसे भी काफ़ी बड़ा है। दोस्तों, आप सोचते होंगे वैद्य जी अभी तक इस पौधे का नाम क्यों नहीं बताया, तो हाँ दोस्तों, मैं आपको नाम भी बता देता हूँ। इसे कहते हैं चेचभाजी।
दोस्तों, बहुत सारे लोग इसे चेच भाजी के नाम से जानते हैं और इसके पत्तों की भाजी बनाकर खाते हैं, लेकिन इस जड़ी बूटी, इस पौधे के बीजों के फ़ायदे के बारे में नहीं जानते हैं कि और कौन कौन सी बीमारियों में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस चेच भाजी के पत्तों का साग बनाकर बहुत सारे लोग खाते हैं, लेकिन इसके बीजों के फ़ायदे क्या होते हैं यह कोई नहीं जान पाते हैं। तो आज मैं आपको इसी बीज के फ़ायदों के बारे में बताऊंगा कि यह बीज कितना फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए। तो आज दोस्तों, मैं सूखे सूखे बीजों के पास आ चुका हूँ। ये देखिए, सूखे सूखे बीज हैं, इसके अंदर निकलते हैं बीज। ये देखिए, सूखे फली थे, उसके अंदर निकल रहे हैं बीज। आप इस बीज को देखिए, बीज काले काले, पहले भी दिखाया, अभी भी दिखा रहा हूँ, देख लीजिए ध्यान से। तो दोस्तों, अगर किसी को डायबिटीज़ शुगर है तो मात्र इस बीज को पाँच ग्राम सुबह, पाँच ग्राम शाम और पाँच ग्राम दोपहर सेवन करे गुड़मार पत्ती के पाउडर के साथ, तो उसका डायबिटीज़ जड़ से नष्ट हो जाएगा। इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों यह बीज। दोस्तों, इस चेच भाजी के बीज के अंदर बहुत सारे विटामिन तत्व पाए जाते हैं। अगर किसी के हड्डी में दर्द होता हो तो इस बीज को मिश्री मिलाकर सुबह शाम एक एक चम्मच सेवन करे तो उसके हड्डियों का दर्द ठीक होगा। यानी यह वात रोग का भी दवा है, क्योंकि दोस्तों यह विटामिन से भरपूर है। इसके अंदर vitamin A, vitamin B, vitamin C, magnesium, potassium, fibre जैसे पदार्थ पाए जाते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, अगर इसका सेवन आप करते हैं तो अगर आपके पेट में कब्ज है तो वह कब्ज दो चार दिन में नष्ट हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। यह धातु रोग को ठीक करता है, यह स्टेमिना पावर को बढ़ाता है, शरीर में होने वाले सारे कमजोरियों को यह बीज ठीक करता है। मात्र एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को मिश्री के साथ मिलाकर खाना पड़ता है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, आप लोग कहीं न कहीं इस पौधे को ज़रूर देखे होंगे। इसके फलियां कुछ इस तरह से होते हैं सूखने के बाद, और जब कच्चा रहते हैं तो इस तरह से रहते हैं लाल लाल धारियों के साथ। देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों। और यह पूरा पूरा पौधा आप देख लीजिए, इस समय इसके पत्ते सूख चुके हैं, लेकिन सूखने के बाद इसके फलियां सूख जाते हैं तो बीज निकलते हैं। पत्ते सूखने के बाद ही बीज प्राप्त होता है, देख लीजिए। दोस्तों, अगर कोई पुरुष बहुत अधिक कमज़ोर है तो इसके बीजों का सेवन करे लगातार दो तीन महीने तक, तो उसके नस नस में जोर आने लगेगा। देखिए दोस्तों, इसके बीज बहुत ही छोटे छोटे हैं, खसखस के बीज के जैसे हैं, इसलिए आप देख नहीं पा रहे शायद, फिर भी देखिए ध्यान से।
दोस्तों, यह एक अद्भुत चमत्कारी जड़ी बूटी है, लेकिन इससे बहुत सारे लोग अनजान हैं। इसे बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं, सिर्फ़ ये जानते हैं कि यह एक खरपतवार है, घास फूस है, इसीलिए इसका उपयोग नहीं करते हैं, इस्तेमाल नहीं करते हैं। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको ज़िंदगी में बहुत सारे बीमारी नष्ट हो जाएँगे। देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों। दोस्तों, अगर किसी कमर में दर्द होता है, हाथ पैर में दर्द होता है, घुटनों में दर्द होता है तो इसके बीज में, इसके बीज के साथ अश्वगंधा का बीज और मेथी का दाना करीबन पंद्रह पंद्रह ग्राम मिलाकर पैंतालीस ग्राम होता है। उस पैंतालीस ग्राम में पैंतालीस ग्राम मिश्री मिलाकर तीन खुराक बनाएँ। उस तीन खुराक को सुबह शाम दोपहर तीन टाइम सेवन करें तो उसके घुटनों का दर्द बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा। इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों यह जंगली बीज, जिसे बहुत सारे लोग जानते ही नहीं हैं कि ऐसा कोई जड़ी बूटी इस दुनिया में है। मैं आपको Pahadi ayurvedic बता रहा हूँ, इसका आप सेवन कीजिए और फ़ायदे उठाइए। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, यह एक अद्भुत चमत्कारी जड़ी बूटी है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन आप फ़ायदों से अनजान हैं, इसे जानते नहीं, पहचानते नहीं। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को अब हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फ़ायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.